हेलो दोस्तो मैं हूँ मोहमद स्केल आपका भूत-बहुत स्वागत आज की इस वीडियो में जेडी एजुकेशन आपके लिए की डियमल्टी फर्स्ट यार कंप्यूटर एप्लिकेशन का जुलाई 2018 में हुआ एक्जाम पेपल लेके आया है वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कि आप सब्सक्राइब कर दीजिए यूँकि हम इस से चैनल पर डियमल्टी से रिलेटेड और स्टडी से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं तो शुरू करते हैं इसमें आपको टाइम मिलता है थ्री होर्स और मेक्सिमम माक्स होते हैं सो है और कि इसमें खुल ए 7 पर्सन है जिनमें इसे आपको कोई 5 करने हैं और पर खर्थ एक पर्सन 20 20 अंक क्या है पहला परसन देख ने पहला पर्सन है- कंप्पिटर क्या ہے- कंप्पिटर क्या हैorestá है विभीन परकार के कंप्पिटर करें computer की सेस्टाइं क्या है जो इसे मानों से अलग बनाती है जैसा कि आपको बताया कि पर्टेक परसंद 20 नमबर का है और 20 अंक इन सभी परसंद के आगे लिखे हुए हैं तो दूसरा परसंद है computer के चार मुख्ये parts को समझाईए और computer के कुछ और parts को भी समझाईए जो इविविन कारियों के लिए उससे जुड़ा जा सकता है परसंद नमबर 3 में दो परसंद है A और B इसमें दोनों दस दस अंके हैं इसमें A परसंद है विविन 16 में computer के उप्योग का वर्णन करें देनिक अदार पर उप्योग किया जाने वाले 5 computer application लिखें इसमें B है operating system क्या है operating system के कार्यों और प्रकारों की व्याख्या करें परसंद नमबर 4 इसमें भी A और B दो भागए जो दोनों दस दस अंके हैं A है keyboard के बारे में पर्णन करें keyboard के विविन परकार की कीज के कार्यों को लिखें इसमें B है internet क्या है internet पर काम करते समय उप्योग करता दोरा क्या-क्या साउधानी बढ़ता ही चाहिए परसंद नमबर 5 में भी A और B दो अप्सन है और दोनों ही करने हैं इसमें A नमबर है input device क्या है विविन परकार के input device का वर्णन करें B है hospital management system के lab और परकारों की व्याख्या करें दोस्तो इस वीडियो को complete देखे जिसे कि आपको सभी परसंद मिल सके और यह परसंद रिपीट भी हो सकते हैं तो इसके लिए भी आप ज़रूर देखें परसंद नमबर छे है explain flowing इसमें दो बागए A और B A नमबर है computer hardware और software B नमबर है memory और storage devices परसंद नमबर साथ और last person है निमल लिखित के लिए किये जाने वाले संचालन की व्याख्या करें इसमें A नमबर है computer शुरू और उप्योग करने के लिए B नमबर है computer MS paint program का उप्योग करके drawing और रंगना C नमबर है wordpad या Microsoft word या MS office का उप्योग करके दस्तावेज बनाना D नमबर है mail merge करना साथ नमबर में 4 परसन है जो चारों पांच पांच परसन की हैं इन सातों में से आपको कोई 5 परसन अटेम्ट करने हैं जो कुल 100 नमबर के हो जाएंगे इस वीडियो को आप अपने से पार्टियों तक पहुंचाएं और उन्हें भी परसन पत्तर एक्जाम परसन पत्तर आप उनको भी उपलब्द कराएं इससे वो भी इन्हें अच्छे से देख लें क्योंकि इन परसनों के रिपीट होने की बहुत समावना रहती है वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत सुक्रिया थैंक यू